दोस्तों नमस्कार, मैं हूँ रामकमार राही, आप देख रहे हैं यूटूब चैनल सोसल राही, आज मैं बावाई ग्राम में हूँ, जो टाउन इर्गा में आता है, जो जन्पत जालून उत्तर प्रदेश में हैं, जिस घर में मैं बैठा हूँ, जो मेरे पास जो लड़की बैठी हुई है, ये लोग बहुत गरीब हैं, और साइद इस बावई में 30 साले हो गई रहते रहते, केवल मंजदूर्दी के बलबूते पर जी रही हैं, और इनके पास कोई साहरा नहीं है, इनके पास मकान भी नहीं है, कच्ची दवालन पर छप्रा रखा हुगा है, और बच्ची के जो बच्ची बैठी हुई है, इसके अंदर टैलेंट बहुत है, बच्ची पढ़ने वाली है, इसकी बुगा इसकी देखरेक करती है, इसका एडवीशन भी बावई में है, बावई से पांचे किलो मीटर की दूरी पर जो चुर्खी पढ़ता है, उसमें जो आवस ये बिद्याला है, वहाँ पर इसका एडवीशन है, पढ़ने में भी बहुत तेज है, लेकिन इसकी मज करवाते हैं उस बच्ची से, बिटिया क्या नाम है आपका, खुशी, खुशी, कौन से किलास में पढ़ती है, शिक्स, शिक्स में, तो वहाँ पर रहना पढ़ता होगा आपको, हाँ होस्टल है, वही पर हम रहते हैं, चुट्टियों में आती है, चुट्टी जब हो जाती ह तो अभी तो जैसे कौराना टाइम चला है, तो अभी आपकी चुट्टी चल लगी होगी, हाँ अभी चुट्टी मेडम को फोन किया, तो बोली जनरी में खुलेंगे स्कूल, तक उनका मेडम का क्लियर फोन नहीं आएगा, कब खुलेंगे, कब नहीं, कौन-कौन से सबजेक इंगलिस मेरी बी के वाकी हिंदी में मेरी बहुत अच्छा है मेरा, और साइस में वी काफी अच्छा है, तो कौन सी क्लास बता याट भी, जिक्स, अच्छा सिक्स में पढ़ती है, तो आपका खर्चा कैसे मेंटेन होता है, खर्चा हमारी जो भूगा है, वो मतलब महनत मज मजूरी करती है, हमार बुगा का एक छोटा सा लड़का भी है, मैनत मजूरी करती हो, हमको भी खर्चा चलाती है, जैसे भी चलता है, थोड़ा बहुत, सो कुछ भी करके, जितना भी करती है, हमारी लिए अच्छा ही करती है, जैसे भी पढ़ाती है, पर पढ़ाती है, आप कि आपकी जीने में दिख्कत थो आ रही है कितनी कर लेगी कहां से खर्चा चलाए doubled एक बच्चा उनके भी है, आप भी इतनी पड़ी लिखी है, बड़ी हो, आपको भी जरूरत की, पैसे की जरूरत है, तो कहां से मैंटर्न कर लेगी? क्या पिरदान जी से कभी बुगा जी ने चर्चा नहीं की? प्रदान जी से कई बार का पिर्दान कई बार बलने, जब चुनावाते हैं, जब तो कहते हैं, हाँ, हाँ, ठीक है, ठीक है, बेंजिम, आपकी सुन लेंगे, पटटटटा करवा देंगे, और काफी सालों समया पे रह रहे हैं, कुछ जगाए भी नहींगे, दूसरों की जगा करती हैं, हाँ, कोचिंग लग वाती है, हां, अभी लान में बंद चल लए जए को सब्लाइब ऑंगे, और क्लास और कोचिंग अभी बंद चल लएँ, हाँ, तो क्या भूआ से बात हो पाएगे आपकी, हां हो सकती है, न बुलवा दीजिए, बुआ आप पी आ जाएगी सु देखिए साथियो आपके सामने एक लड़की है और इसी बुगा भी बैठी हुई है तो आपको बताईए क्या-क्या परेसानिया जलना पड़ रही है आपको यो आपको सरकारी सुद्दा नहीं मिल रही है हमें तो कुछ नहीं मिला है सरकार की तरफ से और ना तो कोई रहने के लिए जगा मिल ले ही ना कोई हम लोगों की सुनता है और कानून भी भी नहीं सुनते हैं के अहां के पिरदान भी नहीं सुनते हैं मेहनत मजूरी करते हैं खाते हैं गाउवालों से पैसे अभी मांग रहे तो गाहँवालों से किसी से हजार पे किसी से दो हजार पे मांगते हैं, देते हैं, लेते हैं, खाते हैं, और कोई सुबदाई नहीं हैं. तो कितना कर्ज आपने लेकर खा लिया होगा अबीतर? हो गया होगा तीस चालिस हजार पे. तीस चालिस हजार पे. अपके उपर करज हो गया आपकी उपर करज तो जब आपकी महनत प्राइगी नहीं कर पाऊगी फर करज कैसे चुकाए जाएगा इस लिए चुकाने के लिए की रास्ता है इस गाउं से दूसरे गाउं जाये गे वह हमारे परवार के हैं मामा मा के लड़के हैं वो लोग गाते हैं, बच्ची को गलत बोलते हैं, हमसे भी अब्बेत अब्बे बोलते हैं. आपकी साधी हो गए ती क्या? हमारी साधी हो गई हो, फिर वो लोग लेने नहीं आया, हमारा छोटा ललका है, एक साल का. अचा बो भी लेने नहीं आया? हाँ, बीस साल बाद में दूसरी हमारे ममी पापा. तो आपको यहां बाबखे हैं रहते हैं तीस साले हो गए? हां तीस साल, हमें हो गए हमारे पापा दो बहुत साल पहले से रहे है. तो आपने बरावर कुष्ट किया है कहा है परदान जी से लिए किसी नहीं सुनी हाथ है। से भी का हैं कि जो मुख्या हैं पंच लोग इंगाउं के बड़े आदमी हैं उन्से भी का फिर एक हमारा गाओं है बावे उसमें रहते हैं गड़ी के राजय साहब फिर यहांगे ठाकुर साथ की जगा में हम लोग रहते हैं तिसाल हो गई हूं तो उन लोगों का कुछ होने लगा होगा तो हम से बोलते हैं कि आप यहां से हटो तो राजासाभ के गार गए थे तो उन्य एक रहने के लिए हमें थोड़ी सी जगा बता दिए अपता नहीं साब कब तक रहने दें कब तक कब तक कर रहने दें लिए अब Tagen तो भी हटा सकते हैं देखिए हम आपको इनका घर भी दिखा रहे हैं विचारे इसके गरी परवार में तीन लोग है एक छोटा सा बच्चा है एक बच्ची है जिसका नाम खुसी है और इनकी जो भूगा है इनका नाम बिमल है और ये देखिए घर की कंडिसन है इनकी ऐसी कि देखिए जख़़घर होगा है उस पर सारी चीज़ें जिद काई दे रही है देखिए हम आपको इसके जख़़ए देखिए बिचारे कितने गरीब है इनकी ये कंडिसन है कि जख़़घर रख रखा होगा है इस गर में रहते हैं पानी कि परेशानियों बहुत पड़ती है, आने जाने में पानी भी बर जाताया है, कीड़े मकोडे तमाम आ जाते हैं, लेकिन इतनी गंदी में रह रहे हैं, ऐसे घर में एक जो बच्ची है, खुशी, वो इतनी टेलेंट है, कि उसके बारे में जितनी परसंसा करें, उतनी कम पढ़ जाएगी लेकि बिचारी परियसानी से बहुत जूज रही है, खर्चा भी नहीं मिल रहा है, उसको लेकिन फिर भी हार नहीं रही है, साथियों आप देख सकते हैं कि हमने जिस गरीब को दखाया है, तो ऐसे गरीब बिचारी बहुत कम मिलते हैं, जो आपको पूरा दखा रही झाल झाल झाल